हर वर्ष कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को धनतेरस पर्व के रूप में मनाया जाता है। इस खास मौके पर लोग सोना, चांदी, बर्तन, गाड़ी इत्यादि खरीदते हैं। मान्यता है कि इस दिन इन चीजों की खरीदारी करने से धन और ऐश्वर्य में वृद्धि होती है। साथ ही ऐसा करने से धन के देवता भगवान कुबेर और धन की देवी मां लक्ष्मी की कृपा सदैव आप पर बनी रहती है। वहीं शास्त्रों में बताए गए कुछ ऐसे उपाय भी हैं जिन्हें यदि आप कर लेते हैं तो आपके जीवन में सदैव ही खुशियां आती रहती है और साथ ही धन के देवता कुबेर और मां लक्ष्मी का आशीर्वाद सदैव आपके ऊपर बना रहता है। लोगों की ऐसी इच्छाएं भी पूर्ण हो जाती है जो वर्षों से मन में ही दबी हुई थी। धन संबंधी अपनी सभी समस्याओं के निवारण के लिए और साथ ही अपने घर में धन धान्य की वृद्धि के लिए आज हम आपको एक ऐसा उपाय बताएंगे जिसे करने मात्र से माता लक्ष्मी प्रसन्न हो जाएंगी। तो आइए जानते हैं इस उपाय के बारे में। एक बार कमेंट बॉक्स में पहले आप लिख दीजिए जय मां लक्ष्मी। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, गणेश जी विघ्नहर्ता सुख करता है। माना जाता है गणेश जी जितनी जल्दी नाराज होते हैं उतनी ही जल्दी अपने भक्तों से प्रसन्न भी हो जाते हैं। खुश होने पर गणेश जी हर प्रकार की विघ्न बाधाओं को हर के अपने भक्तों को सुख समृद्धि देते हैं। शास्त्रों में गणेश जी को खुश करने के ऐसे ही अनेकों उपाय बताए गए हैं जिन्हें करके कोई भी भक्त गणेश भगवान को प्रसन्न कर सकता है और अपने घर में और अपने जीवन में खुशहाली भर सकता है। गणेश जी खुश होकर दुख व दरिद्रता का नाश कर देते हैं। चाहे आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा हो, चाहे कुंडली में बुध ग्रह अशुभ स्थिति में हो, या फिर आपके किए हुए कार्यों में आपको सफलता नहीं मिल रही, तो ऐसी स्थिति में आपको गणेश भगवान जी के लिए कुछ ऐसे उपाय करने चाहिए जिनसे प्रसन्न होकर गणेश भगवान आपकी सभी विघ्न बाधाओं को दूर कर दें। हिंदू संस्कृति में गणेश भगवान को सर्वश्रेष्ठ स्थान दिया गया है। प्रथम पूज्य कहे जाने वाले गणेश जी बेहद ही सरल उसे उपायों से प्रसन्न हो जाते हैं। सभी शुभ कार्यों में भगवान गणेश जी की पूजा किया जाना सबसे अनिवार्य है। हिंदू धर्म शास्त्र में भगवान श्री गणेश जी को प्रथम पूज्य भगवान के रूप में पूजा जाता है। कहा जाता है कि भगवान श्री गणेश प्रथम पूज्य तो हैं ही, साथ ही रिद्धि सिद्धि के प्रदाता भी हैं। यहाँ तक कि देवता भी अपने सभी कार्यों को बिना विघ्न के पूर्ण करने के लिए भगवान गणेश की पूजा अर्चना करते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि देवगणों ने स्वयं ही भगवान गणेश की अग्र पूजा का विधान बताया है। ऐसे में गणेश जी की पूजा करना अपने विशेष मनोरथों को पूरा करने वाली पूजा मानी जाती है। गणेश जी की पूजा न केवल आपके कार्यों में आ रही अड़चनों को हटाती है, बल्कि आपकी हर मनोकामना को पूरा करती है। शास्त्रों में वर्णन आता है कि एक बार स्वयं भगवान शिव शंकर त्रिपुरासुर नामक राक्षस का वध करने के लिए गए, वे असफल हुए। तब भगवान शिव ने विचार किया कि वे अपने कार्यों में सफल क्यों नहीं हुए। तब उन्हें ज्ञात हुआ कि वे भगवान गणेश की पूजा किए बगैर ही यह कार्य करने चले गए थे। तब भगवान गणेश जी की पूजा करके लड्डू का भोग लगाने के पश्चात जब भगवान शिव शंकर ने पुनः त्रिपुरासुर नामक राक्षस की से लड़ाई करी, तब उनके मनोरथ में पूर्ति हुई और भगवान ने, यानी कि शिव शंकर भगवान ने उस राक्षस का वध करके समस्त संसार को उसके पापों से मुक्ति दिलाई थी। माना जाता है कि जिस प्रकार से शिव शंकर अत्यंत भोले हैं, इसीलिए उन्हें भोलेनाथ कहा जाता है और उन्हें प्रसन्न करने के लिए किसी विशेष चीजों की आवश्यकता नहीं होती है। उसी प्रकार माता पार्वती और गौरी पुत्र गणेश जी को प्रसन्न करने के लिए भी कोई खास उपाय करने की जरूरत नहीं है, कोई खास सामग्री की आवश्यकता नहीं है, बल्कि वे छोटी सी पाठ पूजा आदि से प्रसन्न हो जाते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे ही सरल से उपाय के बारे में बताएंगे जिसे करने के बाद आपके जीवन में आ रही सभी विघ्न बाधाओं का नाश होगा। जो कार्य बनते बनते रुक जाते थे वे अब पूरे होने लगेंगे। साथ ही आप अपने जीवन की हर प्रकार की मनोकामनाओं को भी पूर्ण कर सकते हैं, क्योंकि भगवान गणेश ना सिर्फ आपके सभी विघ्न बाधाओं को दूर करते हैं बल्कि आपकी सभी मनोकामनाओं को भी पूरा करते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें और कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली लिखें और इस वीडियो को केवल वही लोग लाइक करें जिन्हें अपनी मां से प्यार है, जो माता गौरी को, मां लक्ष्मी को प्रेम करते हैं, केवल वही लोग इसे लाइक करें और शेयर करें, अन्यथा आप इस वीडियो का पूरा आनंद उठाएं। शास्त्रों में बताया गया है कि गणेश जी केवल अपने भक्तों की श्रद्धा भक्ति देखते हैं। पूर्ण श्रद्धा, मन और विश्वास के साथ यदि कोई उनका भक्त गणेश भगवान को छोटी सी चीज भी भेंट कर देता है तो भगवान श्री गणेश अत्यंत प्रसन्न होकर उसकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण कर देते हैं। शास्त्रों में भी भगवान गणेश को झटपट प्रसन्न करने के लिए और अपनी सभी मनोकामनाओं को पूर्ति करवाने के लिए ऐसे सरल से उपाय बताए हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही उपाय के बारे में बताएंगे जिसे करके आप झटपट भगवान श्री गणेश को प्रसन्न कर सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश, जय बजरंगबली, हर हर महादेव, जय मां लक्ष्मी, जय माता दी एक बार अवश्य लिख दें। दोस्तों, यदि आप एक रुपया भी खर्च किए बिना भगवान गणेश जी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो सबसे सरल और सस्ता उपाय है दुर्वा अर्पित करना। जी हाँ दोस्तों, भगवान गणेश को दुर्वा अत्यंत प्रसन्न है। अत्यंत प्रिय होने के साथ ही वे उन्हें इसीलिए पसंद होती है क्योंकि माना जाता है कि दुर्वा में अमृत के कुछ कण होते हैं और दुर्वा एक प्रकार की घास होती है जो कि आपको कहीं भी आसानी से मिल जाएगी। शास्त्रों में बताए गए नियमों के अनुसार आपको दुर्वा को कभी भी भगवान श्री गणेश के चरणों में नहीं चढ़ाना चाहिए, बल्कि भगवान गणेश के कान या सिर पर चढ़ाना चाहिए, क्योंकि भगवान श्री गणेश दुर्वा खाते हैं, इसीलिए दुर्वा को चरणों में चढ़ाने से दोष लगता है। यदि आप अपनी मनोकामनाओं को शीघ्र पूर्ण कराना चाहते हैं तो हमेशा दुर्वा को पांच, ग्यारह या इक्कीस की संख्या में चढ़ाएं। माना जाता है कि जो भी व्यक्ति पूर्ण श्रद्धा भाव से भगवान गणेश को दुर्वा अर्पित करता है, वे कुबेर के समान हो जाता है। कुबेर देवता धन के अधिपति है। इसका अर्थ है कि जो व्यक्ति भी भगवान गणेश को दुर्वा चढ़ाता है, वह धन का, अपार धन का मालिक बन जाता है। इसके अलावा अगर आप गणपति को प्रसन्न करना चाहते हैं तो आप मोदक का भोग भी लगा सकते हैं। जो व्यक्ति गणेश जी को मोदक का भोग लगाता है, गणपति जी स्वयं उनका मंगल करते हैं। वहीं मोदक का भोग लगाने वाले की हर एक मनोकामना बहुत ही शीघ्र पूर्ण हो जाती है। शास्त्रों में बताया गया है, और जो कोई व्यक्ति भगवान गणेश को घी अर्पित करता है, उसकी बुद्धि का विकास होता है। इसके अलावा गणेश भगवान से अपनी सर्वश्रेष्ठ मनोकामना को शीघ्र पूर्ण करवाने के लिए आप गुड़, घी व रोटी का चूरमा बनाकर गौ माता को पेड़ा बनाकर खिलाइए। आपकी सभी मनोकामना गणेश भगवान स्वयं ही पूर्ण कर देते हैं। लेकिन दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको साधारण नहीं बल्कि एक बहुत ही विशेष उपाय बताने वाले हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको एक इलायची से करने वाला एक ऐसा उपाय बताने वाले हैं जिसे करने से आपकी सभी मनोकामनाएं शीघ्र, अति शीघ्र ही पूर्ण हो जाती हैं। आपकी कैसी भी मनोकामना हो वह पूर्ण हो जाती है। एक ऐसा उपाय जो आपकी धन संबंधी सभी समस्याओं को दूर कर देगा और आपके लिए धन के नए नए मार्ग प्रशस्त करेगा। इसके अलावा सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने में सहायक होगा। इस उपाय को करने के लिए आपको सबसे पहले एक हरी इलायची लेनी है। इसके बाद आपको अपने मंदिर के आगे यानी कि पूजा घर के आगे एक आसन बिछाकर बैठ जाना है। दोस्तों, इस उपाय के लिए आपको खंडित इलायची लेनी नहीं है, यानी कि आपको कटी फटी टूटी फूटी इलायची नहीं लेनी है। एक साबुत साफ सुथरी सी एक हरे रंग की इलायची लेनी है। अब आप एक इस इलायची को एक कटोरी में रख करके भगवान श्री गणेश जी के सामने रख दें। कटोरी पीतल, तांबे या कांसे की हो तो अत्यंत शुभ है, अन्यथा आप स्टील, चांदी आदि के बर्तनों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास चांदी का सिक्का है तो उसके ऊपर रखकर भी आप भगवान गणेश जी को यह इलायची अर्पित कर सकते हैं। यह अत्यंत शुभ और फलकारी होगा। इसके बाद आप गणेश जी के सामने एक देसी घी का दीपक जलाएं और उस दीपक में ही उस घी में आप थोड़ा सा सिंदूर मिला दें और बचे हुए सिंदूर से भगवान श्री गणेश जी को तिलक करें और छोटा सा एक तिलक या फिर थोड़ा सा सिंदूर इलायची पर छिड़क दे। इसके बाद सुगंधित इत्र या फिर धूप बत्ती का इस्तेमाल भी भगवान श्री गणेश के सामने करें। साथ ही भगवान श्री गणेश को भोग भी अवश्य लगाएं और भोग में यदि संभव हो तो लड्डू का या फिर मोदक का भोग लगाएं, जो कि भगवान श्री गणेश को अत्यंत प्रिय है। अगर आपके पास लड्डू या फिर मोदक भी नहीं है तो आप गुड़, या चीनी का भोग लगाएं। उसके बाद आप साफ सुथरे टूटे फूटे ना हो ऐसे आपको 11 या 21 चावल लेने हैं और भगवान श्री गणेश जी के चरणों में ओम गंग गणपते नमः इस मंत्र का जाप करते हुए चढ़ा देने हैं। उसके बाद 5 चावल आप गणेश जी के सामने रखी हुई इस इलायची के ऊपर भी चढ़ाएं और साथ में ओम गंग गणपते नमः इस मंत्र का जाप करते रहे। इतना सब पूजन करने के बाद आपको उस इलायची को अपने हाथों में उठा लेना है और हाथ में रख करके हाथ जोड़ ले और आंखें बंद करके ओम गंग गणपते नमः इस मंत्र का 108 बार यानी कि एक माला जाप करें। आपको एक बात का विशेष ध्यान रखना है कि इस मंत्र का जाप करते हुए आपको कोई भी व्यक्ति परेशान ना करे, डिस्टर्ब ना करे, आपका ध्यान ना टूटे। उसके बाद आप इसी प्रकार से हाथ जोड़े हुए मंत्र का जाप पूर्ण हो जाने के बाद अपने पूरे घर में चक्कर लगाएं। एक बार पूरे घर में घूम लें और घूमते वक्त भी आप इस मंत्र का जाप धीरे धीरे करते रहें। पूरे घर में चक्कर लगा लेने के बाद आपको फिर से अपने घर में पूजा मंदिर जहां पर है वहीं पर बैठ जाना है और एक लाल रंग के छोटे से कपड़े या फिर कागज में आप इस इलायची को डाल करके उसकी एक पोटली बना लें और उसको एक लाल रंग के धागे से ही बांध लें। इसके बाद आप इस पोटली को अपने घर में ऐसी जगह छुपा दीजिए जहां पर यह किसी को नजर ना आए, यहां तक कि घर का भी कोई सदस्य इस पोटली को देख ना सके। आपको अब बताते हैं यह उपाय आपको कब करना है और किस समय करना है। दोस्तों, हर एक दिन आप कोई भी नया कार्य शुरू कर सकते हैं, इसीलिए आपको कभी भी कोई कार्य में विघ्न ना आए तो इसीलिए आप इस उपाय को भगवान श्री गणेश को याद करते हुए किसी भी दिन कर सकते हैं। लेकिन सुबह सूर्य उदय होने के बाद और शाम को सूर्य अस्त होने से पहले पहले आपको ये उपाय करना है और दोपहर के 12 बजे से लेकर 4 बजे के बीच में आपको ये उपाय नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों यह समय सभी देवी देवताओं के आराम करने का समय होता है। इसीलिए आप 12 बजे से 4 बजे तक का बजे समय छोड़कर सुबह से लेकर शाम तक जब सूर्य आसमान में मौजूद हो तब तक आप इस उपाय को कभी भी कर सकते हैं। जब आप इस पोटली को छुपा दें तब आप भगवान श्री गणेश जी की आरती करके इस पूजी, पूरी पूजा को संपन्न करें और अपने लिए सभी प्रकार के विघ्न हर के सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने का आशीर्वाद भगवान श्री गणेश से स्वयं प्राप्त करें। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दें इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय श्री गणेश, हर हर महादेव, शिव शंभू भोलेनाथ, जय माता दी, जय मां लक्ष्मी, जय बजरंग बली।